वंदे मातरम साथियों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे जो सेकंड ग्रेड की नए बैच शुरू किए जा रहे हैं वो कहाँ होंगे, कैसे होंगे, उन सभी की हम चर्चा करेंगे। परीक्षा की क्या संभावना है, कितनी समयावधि में हमारा बैच है वो पूर्ण हो जाएगा और बैच में हम क्या करने जा रहे हैं, सूरतगढ़ में कहाँ हो रहा है, पीलीबंगा में कहाँ हो रहा है, ये तो आपको पता ही है। हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से भी आपको सूचना लगातार मिल रही है। आप यहाँ क्या है कि सबसे पहले कि अपने सेकंड ग्रेड के बैच की बात करते हैं तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे कि अंक विभाजन जो सेकंड ग्रेड का है वो किस तरह का है, क्या है अंक विभाजन है ये हमारा किस तरह का है सेकंड ग्रेड वाला, इसकी बात करेंगे अंक विभाजन पर पहले। फिर इसकी कक्षाएं हैं वो किस टाइम होगी इसकी बात करेंगे, और फिर हम इसकी टेस्ट सीरीज की बात करेंगे, और बैच है ये कितने समय में पूरा होगा इसकी बातचीत की जाएगी, और परीक्षा की क्या संभावना है यानी परीक्षा कब हो सकती है, इन सभी की चर्चा अपने इस वीडियो में करेंगे साथियों। तो सबसे पहले एक एक करके करते हैं। ये देखिए अंक विभाजन है सेकंड ग्रेड के फर्स्ट पेपर का, हम सभी को पता रहता है कि राजस्थान सामान्य ज्ञान है ये 80 अंक का आता है, और करंट अफेयर्स जो राजस्थान का है ये 20 अंक का आता है। यानी कुल मिला के हम कहें कि 100 अंक का यानी 50 प्रश्न है ये हमारे राजस्थान gk के इसमें आते हैं, हम सभी को पता रहते हैं। इसके अलावा भारत एवं विश्व का सामान्य ज्ञान है ये हमारे 60 अंक का आएगा, और साइकोलॉजी शिक्षा जो मनोविज्ञान है एजुकेशनल साइकोलॉजी है ये 40 अंक की आएगी। टोटल हमारा 200 अंक का पेपर रहने वाला है फर्स्ट पेपर। देखिए सेकंड ग्रेड का टीचर हमें बनना है ग्रेड सेकंड का, या हम कह दें कि हमें क्या है कि वरिष्ठ अध्यापक बनना है, तो निश्चित तौर पर हमें दोनों पेपर पर बराबर ध्यान देना होगा। पहला पेपर जो 200 अंक का है और दूसरा पेपर है वो भी अपने लिए बराबर महत्व रखता है, दूसरा 300 अंक का है, टोटल 500 अंक होंगे और टोटल 500 अंक में से हमें क्या है मेरिट बनेगी। और अपने को ये ध्यान रखना है कि न्यूनतम इसमें 40% अंक लाने अनिवार्य है, न्यूनतम अंक है ये 40% लाने अनिवार्य है, अलग अलग फर्स्ट पेपर में अलग और सेकंड पेपर में अलग। अब देखिए ये अंक विभाजन मोस्टली हमें पता होता है। अब हम बात करते हैं टेस्ट सीरीज व कक्षाओं की। सबसे पहले तो टेस्ट सीरीज की जब भी बात करें कि टेस्ट सीरीज है किसकी टेस्ट सीरीज, सेकंड ग्रेड में। सेकंड ग्रेड में जो टेस्ट सीरीज है कौन सी टेस्ट सीरीज हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो हम पेपर फर्स्ट की पूरे की करने जा रहे हैं। पेपर फर्स्ट हम करने जा रहे हैं एसएसटी की, सामाजिक विज्ञान की, हम करने जा रहे हैं मैथ्स की, और हम करने जा रहे हैं हिंदी की। ये टेस्ट सीरीज है, ये हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। फर्स्ट पेपर प्लस ये तीन सब्जेक्ट है। अब देखिए यहाँ अपने को ध्यान रखना है कि जो टेस्ट सीरीज है, इस टेस्ट सीरीज में तो ये क्या होगी कि ऑनलाइन होगी। एक तो टेस्ट सीरीज है ऑनलाइन, ऑनलाइन कहाँ होगी? Manthan Pilibanga App पर होगी। Manthan Pilibanga नाम से ऐप है, इस पीलीबंगा ऐप पर क्या है कि ये ऑनलाइन टेस्ट सीरीज रहने वाली है। नंबर एक बात, ऑनलाइन यहाँ होगी। इसके अलावा ऑफलाइन है, ये पीलीबंगा में भी होगी और सूरतगढ़ में भी होगी। पीलीबंगा और क्या है, सूरतगढ़ है, यहाँ पर ये टेस्ट सीरीज है, ये ऑफलाइन होगी। टेस्ट सीरीज है, ये प्रारंभ कब होनी है? हालांकि हमें शेड्यूल थोड़ा ज़्यादा डालना था, वो क्या है कि आज चौदह अप्रैल है, सोलह अप्रैल को शेड्यूल आपको मिलेगा। टेस्ट सीरीज में टेस्ट सीरीज प्रारंभ कब हो रही है? ये प्रारंभ होगी, ये चौबीस अप्रैल से होगी। चौबीस अप्रैल से टेस्ट सीरीज प्रारंभ हो रही है और इसका जो शेड्यूल है, ये शेड्यूल हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उस पर आपको सोलह अप्रैल को मिल जाएगा। हालांकि ये पहला डाला जाना था, पर थोड़ी सी कुछ हमारी हम कहें टेक्निकल समस्या के कारण हम इसको उपलब्ध नहीं करवा पाए और अब इसको क्या है सोलह अप्रैल को हम आपको उपलब्ध करवाएंगे। ये तो पूरी की पूरी जानकारी क्या है टेस्ट सीरीज की है। यहाँ अपने को ध्यान रखना है कि पेपर फर्स्ट है, ये टॉपिक टॉपिक वाइज ही होंगे सारे, पर इसमें सौ प्रश्न प्रत्येक पेपर में आपको मिलेंगे और इसमें एसएसटी में एक सौ पचास प्रश्न है, ये प्रत्येक टेस्ट में आपको मिलेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा कक्षाएं क्या है, मेनली जो डिमांड विद्यार्थियों की आ रही है वो कक्षाओं पर आ रही है। तो कक्षाएं हैं, इनकी आप थोड़ा ध्यान रखें कि कक्षाएं भी मह-, अति महत्वपूर्ण रहती है। पहले तो ये बता दें कि कक्षाएं यहाँ लेंगे टोटल जो प्रतियोगी परीक्षाओं में लंबे समय से अनुभव रख रहे हैं, जो लंबे समय से पढ़ा रहे हैं और खुद प्रतियोगी परीक्षाओं में बार-बार पास कर चुके हैं, अलग-अलग प्रतियोगी परीक्षाएं, वो आपको यहाँ पढ़ाएंगे। ठीक है, तो कक्षाएं क्या रहेगी? कक्षाओं में नंबर एक कि एक तो ये जो कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं, ये हमारी प्रारंभ हो रही है, ये अठारह अप्रैल सोमवार से प्रारंभ हो रही है। अठारह अप्रैल सोमवार से ये है हमारी कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं। और यहां देखिए एक ध्यान रखिएगा कि सूरतगढ़ है, सूरतगढ़ में आपको क्या है कि इसका टाइम रहेगा ये सुबह सात बजे से लेकर दस बजे तक, सुबह सात बजे से सुबह सात से दस बजे तक ये रहेगा, ये अपने को ध्यान रखना है। सुबह सात से दस बजे तक सूरतगढ़ में ये टाइम रहेगा, कब? सुबह का, ठीक है। और इसमें क्या है कि हम Rajasthan gk, साइकोलॉजी, भारत विश्व का ज्ञान, भारत और विश्व जी के, यानी संपूर्ण टू, टू द पॉइंट पूरा सिलेबस करेंगे। और सिलेबस में क्या है कि हम अच्छी तरह से ये देखेंगे कि कौन से टॉपिक से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पीछे कैसे आए हैं, आगे आने की संभावना क्या है, अन्य एग्जाम्स में उन टॉपिक में कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे, इन सभी पर विस्तृत चर्चा करते हुए हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो एक तो ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा, इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो क्लास है आप सेवन डेज फ्री क्लास लगा सकते हैं। सात दिन फ्री क्लास है, ये आपके लिए रहेगी क्लासेज। और इन सात दिन क्लासेज में लगाकर आप मूल्यांकन कर सकते हैं अपने आप का, कहाँ आपकी तैयारी है और कैसे आपको करवाया जा रहा है, कैसे आपको नोट्स लिखाए जा रहे हैं, कैसा मैटर आपको उपलब्ध करवाया जा रहा है, वास्तव में आपके सिलेक्शन वाला है, वास्तव में आपके टॉपर बनाने वाला है, किस तरह का मैटर है, वो आपको इन सेवन डेज में पता, पता चल जाएगा। तो सात दिन ये ऑफलाइन क्लासें हैं, ये सूरतगढ़ में जो अठारह अप्रैल को हम प्रारंभ कर रहे हैं, सुबह सात से शाम, सॉरी, सुबह सात से सुबह दस बजे तक तीन घंटे की जो कक्षाएं हैं, इसमें सारी प्रक्रिया है वो आपको समझा दी जाएगी कि किस तरह से आपको पढ़ना है, पढ़ने के लिए हमें क्या करना चाहिए, रिवीजन कैसे करना चाहिए, टेस्ट को अटेम्प्ट कैसे करना चाहिए और पेपर को ध्यान में रखते हुए तैयारी कैसे करें, पूरी रणनीति के साथ साथ में आपको सिलेबस है ये पूरा करवाया जाएगा। तो इसमें आप सभी सादर आमंत्रित हैं और आप आएं और अच्छे से क्लास सेवन डेज लगा के देखें। और इसमें क्या है कि आप कम से कम पूरी रणनीति तो जान के ही जाएं कि किस तरह से आपकी क्या है तैयारी आपको करनी चाहिए, क्योंकि हम अब तक जो हमारे टॉपर्स रहे हैं उन टॉपर्स के आधार पर कि हमारे टॉपर्स कैसे आ रहे हैं, हमारी रणनीति क्या रहती है, उस तरह से सब तरह से व्यक्तिगत आपकी कोई समस्या है उस पर भी बात करेंगे, सामूहिक भी बात करेंगे। तो आप 18 अप्रैल से सात, सुबह सात बजे सादर आमंत्रित है इस बैच में, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट अपनी बात करें कि परीक्षा की संभावना। अब संभावना की बात करूं उससे पहले बैच की समयावधि, यानी बैच है ये कब समाप्त हो जाएगा, यानी हमारा प्रारंभ कब हो रहा है। बैच प्रारंभ हो रहा है जो Second Grade वाला है ये 18 अप्रैल को हमारा बैच प्रारंभ हो रहा है, 18 अप्रैल 2022। अब इसमें आप इसका समापन मान लीजिए, ये समापन है ये आपका अगस्त लास्ट में होगा, अगस्त लास्ट में, यानी लगभग ये मान के चले कि आपका चार से साढ़े चार महीने में, माह में ये सिलेबस है ये कंप्लीट हो जाएगा। चार से साढ़े चार माह में आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। सिलेबस पढ़ते हुए, नोट्स बनाते हुए, याद करते हुए और टेस्ट देते हुए, क्योंकि जो टेस्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं हम, ये टेस्ट सीरीज हमारे बैच के विद्यार्थियों के लिए बिल्कुल निःशुल्क रहने वाली है और बाहर के विद्यार्थी भी जो ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन उसको कर सकते हैं। तो ये इतना टाइम इसकी समयावधि रहेगी। अगस्त लास्ट तक हम इसको कर लेंगे और पेपर की जो संभावना है ये संभावित है अक्टूबर में। अक्टूबर में बहुत अधिक संभावना है। Second Grade का पेपर है, आप ये मान लीजिए कि 99% आपको अक्टूबर में पेपर देखने को मिलेगा। तो अक्टूबर में पेपर होता है तो अगस्त लास्ट में हम सिलेबस करेंगे, साथ में पढ़ते हुए करेंगे, याद करते हुए करेंगे। तो निश्चित तौर पे साथियों ये है कि सितंबर और अक्टूबर दो माह हमारे लिए और ज्यादा रिवीजन करने के लिए होंगे। उसमें हम आपको एक नई रणनीति और देंगे, हमारे विद्यार्थियों को एक नई रणनीति और देंगे कि हमें दूसरों से आगे कैसे निकलना है और दूसरों के आगे निकलने के लिए हमें क्या करना है। ठीक है, तो ये इनकी बात रही। नेक्स्ट अपनी बात करें लास्ट में कि चयन की रणनीति। अब देखिए चयन की रणनीति में रणनीति का चयन, रणनीति का आधार क्या होता है? चयन का आधार, चयन कह दे या कह दें टॉप, टॉप करने का आधार क्या होता है? अब देखिए टॉप करने का आधार मित्रों अपने को ये ध्यान रखना चाहिए, अच्छी तरह से आपको भी मूल्यांकन करना है, चाहे आप कोचिंग ज्वाइन करें चाहे आप सेल्फ स्टडी करें, आपको टॉपर्स में आना या अच्छी रैंक के साथ चयन कराने के लिए किन चीजों का आधार आपके पास होना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये है साथियों कि आपके पास क्या हो कि आपको पहले से पता हो, एक स्पष्ट रणनीति हो, क्योंकि डिसीजन तो हमने ले लिया कि Second Grade करना है। स्पष्ट रणनीति, स्पष्ट रणनीति के में क्या हो सम्मिलित होता है? स्पष्ट रणनीति में यह सम्मिलित होता है कि हमारा सिलेबस कब तक हो जाएगा, सिलेबस कब तक हो जाएगा ये हमें पता होना चाहिए, नंबर एक बात। दूसरा कि दूसरा ये है कि टेस्ट सीरीज जो हम टेस्ट देते हुए अन्य विद्यार्थियों के साथ अपना मूल्यांकन करते हैं, तो मूल्यांकन करते हुए जब आगे बढ़ते हैं तो निश्चित तौर पर हमें टॉपिक वाइज टॉपिक पता चलता रहता है कि हम इस स्थिति में हैं। तीसरा क्या है कि तीसरा हमें ये होना चाहिए कि हमारा जो रिवीजन है वो हम कैसे करें, यानी साथ साथ में ऐसा ना हो कि रिवीजन कैसे करें ये हमें पता होना चाहिए। तो इसकी हम बात इन स्टार्टिंग डेज में करेंगे जिसमें आप क्लास में आएंगे। देखिए यहाँ क्या कि रिवीजन कैसे करें, यानी हमने पढ़ लिया है, भूल जाते हैं, उन्हें याद कैसे रखें, क्या करें, ये स्टार्टिंग डेज में हम सब बात करेंगे। तो इस स्पष्ट रणनीति में सिलेबस कब तक हो जाएगा, टेस्ट हमारे किस तरह से देने हैं और हमारे रिवीजन कितनी बार हो जाएगा, कैसे रिवीजन करना है, ये हमें पहले से पता होना चाहिए। एक बात। दूसरा क्या है कि दूसरी बात यह है कि हमारा सिलेबस है, सिलेबस हमारा क्या है कि हमें समझकर याद होना चाहिए। समझकर याद होने का क्या तात्पर्य है कि यहां हम कहें कि हम सिलेबस को रट देंगे, हम इन चीजों को रट देंगे, रटने पर मत जाइए मित्रों। अगर आपको स्थायी याद करना है, लंबे समय तक आपको याद रहे, आप अच्छे से क्वेश्चन सोल्व करें और बाद में भी आप अभ्यर्थियों को अच्छी तरह से मार्गदर्शित करें, तो आपको सिलेबस समझकर याद करना होता है। और समझे कैसे, याद कैसे करें, कौन से टॉपिक से कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इन सभी की हम बात हमारी क्लासेज में करेंगे। तो ये क्या है कि रण चयन में क्या रहेगा, एक स्पष्ट रणनीति होनी चाहिए, सिलेबस समझ के करें, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें और कितनी बार रिवीजन हो जाएगा ये हमारे सामने बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, जिससे क्या है कि हम अक्टूबर तक बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगे। क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव परीक्षा होती है, पर ऑब्जेक्टिव में ही मित्रों क्या होते हैं कि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो सामान्य क्वेश्चन आते हैं, कुछ विशिष्ट क्वेश्चन आते हैं, कुछ आसान क्वेश्चन आते हैं। जो विशिष्ट क्वेश्चन हमें टॉपर बनाते हैं वो कहाँ से, किस टॉपिक से कैसे बनेंगे, इन की चर्चा हमारी रहेगी, हम बातचीत करेंगे। तो आप सभी सूरतगढ़ में 18 अप्रैल से सादर आमंत्रित हैं। 7 डेज के लिए आप सभी के लिए ये हमारी रणनीति, हमारी कक्षाएं बिल्कुल निःशुल्क रहने वाली हैं। तो इन 7 डेज का फायदा आप जरूर उठाएं और उसके बाद आगे की पूरी चर्चा अपनी क्लास में रहेगी। आज इतना ही साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम।